आपको याद होगा जब एनिमल मूवी आई थी तो लोगों ने कहा कि इतनी ज्यादा Violent Movie अब तक नहीं आई है। जहां एक धड़ा तो तारीफ कर रहा था संदीप रेड्डी वांगा का और दूसरा ही धड़ा क्रिटिसाइज भी कर रहा था कि भाई इतना वॉयलेंट क्यों दिखा दिया, इतना वॉयलेंस भला होता है क्या। जिन्होंने वर्ल्ड सिनेमा नहीं देखा वो तो भाई यही कहते थे। अगर वो Violent Movie थी तो आप इसे क्या बोलोगे जहां पर वॉयलेंस की सारी हदें पार हो चुकी हैं। देखो मैं ये नहीं कहता ये फिल्म बहुत कुछ नया दिखाती है, नहीं, वर्ल्ड सिनेमा को देखा तो बहुत ये एक रेगुलर चीज़ है वर्ल्ड सिनेमा के लिए। लेकिन भारत में खासतौर से Bollywood में जहां पर एक हीरो आता है इनलॉजिकल फाइट करता है, जहां पर 100-200 आदमी तो ऐसे मारता है जैसे वो मक्खियां उड़ा रहा हो। लेकिन ऐसे में जब कोई फिल्म आती है रियलिज्म के करीब लगती है और वो वो फाइट सीक्वेंस दिखाती है जो हमें लगता है ये पॉसिबल है, तब ऐसे में हमारे लिए वो चीज़ नई हो जाती है, खासतौर Bollywood में, जहां Bollywood में इलॉजिकल कहानी, इलॉजिकल एक्शन सीन्स होते हैं और ऐसे में लॉजिक के नाम पे थोड़ी सी कहानी और एक्शन जहां पर इतना भर भर दिया है, इतना भर दिया है कि आप उसको देख के उबते नहीं, ना ही आप देख के बोर होते कि यार क्या मैं देख रहा हूं। नहीं, जो चीज़ आप देख रहे होते हो स्क्रीन पे वो आपको एक अलग ही पीक पे लेके जाती है, रोमांच आपको भर भर के देती है। वजह यही है कि रियलिज्म, एक्शन और रोमांच का किलर और दौड़ती ट्रेन के बोगियों में खूनी खेल, ये चीज आपको बांध के रखेगी। आप पूछोगे कि नहीं मुझे यहाँ पर कहानी जरूरत नहीं है, कुछ फिल्में ये उन फिल्मों में से है जिनको कहानी जरूरत नहीं है। आपने हॉलीवुड, आप किल बिल फिल्म देखो, कहानी थोड़ी सी, एक्शन भर भर के। यहाँ पर भी रेलगाड़ी के बोगियों में जहां पर दो आदमी एक साथ खड़े नहीं हो सकते, वहां पर 50 आदमियों को ढेर करना ये बहुत कुछ नया था। आपको याद आएगी टरंटिनो की, जहां पर एक इलॉजिकल सीन आप देखोगे जब किल बिल फिल्म में एक लड़की तकरीबन 200 आदमियों को मारती है, लड़खड़ाती है, गिरती है, चोटिल होती है, उठ खड़ी होती है, 200 आदमी को मारती है। ठीक एग्जैक्टली यहाँ पर यहाँ होता है। अगर आपने वर्ल्ड सिनेमा देखा है तो आपको टरंटिनो की याद यहाँ पर डेफिनेटली आएगी, मुझे तो भर भर के आई थी। एनिमल फिल्म भी देखो क्या होता है, मैं ये नहीं कहता कोई फिल्म कॉपी होती है, नहीं, जब कोई डायरेक्टर फिल्म मेकर किसी बड़े डायरेक्टर का वो उससे इंस्पिरेशन लेता है तो उसके कुछ क्राफ्ट का वो ना कॉपी जरूर करता है। तो एनिमल फिल्म में भी कॉपी थी, मैं इंस्पायर्ड बोलूंगा, रीजन ये है कि वो सिमिलर नहीं था लेकिन फाइट लगभग वैसी थी। वो गैलरी में जब वो कुल्हाड़ी वाला फाइट है, तो यहाँ ट्रेन में भी एक एक सीक्वेंस, एक एक फाइट चीज आपको जबरदस्त बढ़िया लगेगा और ऊपर से टैरेंटिनो की तो याद तरोताजा हो जाएगी। और इसकी वजह यही होगी रियल फाइट और अनग्लोरीफाइंग सीन, जिसको ग्लोरीफाई नहीं किया गया है लेकिन जो ब्रूटलिटी का डोज यहाँ पर दिया गया है। या सोचो मतलब कि क्या सोचोगे, एक आदमी को मारना है, गोली मार दोगे, चाकू मार दोगे, क्या करो, मर गया। लेकिन नहीं, यहाँ पर एक नए नए तरकीब दिखाती है फिल्म की, आदमी मरता है तो कहाँ कहाँ से मर सकता है, मरने के और भी कॉजेज क्या हो सकते हैं। फिल्म का टैगलाइन ही है इंडिया का मोस्ट Violent Movie होने वाली है, और ये टैगलाइन ये फिल्म जस्टिफाई भी करती है। हॉलीवुड की फिल्म किल बिल और ये Bollywood की फिल्म किल, बस यहाँ से बिल हटा दो, आपको मजा वही आने वाला है किल बिल वाला। और भी चीज़ आपको बताने से पहले आपको बता दूं फिल्म का प्लॉट क्या था। फिल्म का प्लॉट ये था कि एक फौजी एनएसजी में कमांडर है, अपनी प्रेमिका को सरप्राइज देने के लिए ट्रेन में चढ़ जाता है, लेकिन कुछ वाकया ऐसे होते हैं जहां पर उस कमांडो को प्रेमिका और कमांडो के बीच में लगभग 50 डाकू आ जाते हैं। डाकू का पर्यायवाची इन्होंने एक नए तरीके से लिखा है। एक तरीका वो था जब 80-90 के दशक में डाकू काले कपड़े पहन के घोड़े पर चढ़ के गांव में आते थे, सिर्फ बलात्कार नहीं करते थे लेकिन लूटपाट के साथ हत्याएं तो ऐसे करते जैसे गाजर मूली काटी उन्होंने। लेकिन 2024 का डाकू कैसा होगा? 2024 का डाकू लिया उन्होंने ये जुयाल साहब को, और यकीन मानो ये वेस्टर्न कपड़ों में ये 2024 का डाकू बहुत ज़्यादा खूंखार लगा है। अब यहाँ पर उस कमांडो के लिए ऐसे क्या रीजन हो जाते हैं जहाँ पर इन 50-50 डाकुओं को बहुत बुरी तरीके से मारना पड़ता है, और यहाँ पर मारा ही नहीं जा रहा, यहाँ पर मौत की पर्यायवाची लिखी जा रही है। और जैसा कि मैंने बोला था, ये उन फिल्मों में से है जहां पर इनको कहानी जरूरत नहीं है, कहानी का थोड़ा सा एक प्लॉट बना के दे दो, क्योंकि फिल्म क्लेम करती है कि ये एक्शन थ्रिलर है, तो एक्शन थ्रिलर में कहानी का जो प्लॉट बहुत छोटा सा होता है, बस वजह मिल गई और फिर एक्शन और थ्रिलर उसी पे दौड़ता है। और जो एक्शन और थ्रिलर का जो हॉर्स रेसिंग हुई है, आपको बस मजा आएगा वो फाइट सीक्वेंस देख के। फिल्म का सबसे बढ़िया बात यह है कि ये एक ही बोगी में, एक ही ट्रेन में पूरी फाइट सीक्वेंस है, पूरी फिल्म है। फिल्म जबकि 1 घंटा 55 मिनट की है, आप सोचोगे कि 1 घंटा 55 मिनट में क्या दिखाएंगे, आपकी सोच वहाँ खत्म हो जाएगी जब आप बैठोगे सीट पे फिल्म देखने के लिए। वजह यह है कि जो क्लाइमैक्स सीन है वो इंटरवल से पहले आपको दिखा देंगे। आप फिर सोचोगे कि मैं इंटर, जो क्लाइमैक्स सीन था मैंने इंटरवल में देख लिया, आगे बचा क्या है देखने के लिए, लेकिन आप गलत हो जाते हो। यहाँ पर बहुत कुछ बचा हुआ है। इंटरवल से पहले जहाँ पर फाइट सीक्वेंस खत्म नहीं होती, फिल्म थमती नहीं है। इंटरवल के बाद थोड़ी थमती है, लेकिन थमती भी नहीं है, फिर वहां से पीक पे चली जाती है। हर एक सीन बूम करती है। और एक चीज जो नोटिस मैंने की कि भाई जब जब सीन आप इतना बढ़िया लिख रहे हो, कोरियोग्राफ इतना बढ़िया कर रहे हो, पीछे बीजीएम किस आलसी बंदे को दे दिया तुमने। यहाँ पर बीजीएम एक पीक लेवल की क्रिएट होनी चाहिए थी, लेकिन बीजीएम ठीक ठाक है, लेकिन एक्शन वो आप नोटिस नहीं करोगे जब वो जब चलेगा स्क्रीन पे फाइट सीक्वेंसेस, आप उसका सिर्फ मजा लोगे। फिल्म की कहानी बस यही है कि ट्रेन चली रांची से बिहार के दीनदयाल में आगे रुकती है, और जो कांड होना होता है इन्हीं 10 घंटों में होता है। कोरिया से ताल्लुक रखने वाले हॉलीवुड की फिल्मों में एक से एक एक्शन डायरेक्ट कर देने वाले जो इसके एक्शन कोरियोग्राफर हैं सी योंग ओ, इनकी एक्शन कोरियोग्राफी यकीन मानो बहुत अनोखी है। तभी मैं सोचूं कि Bollywood के बंदे इतनी बढ़िया एक्शन सीक्वेंसेस कैसे क्रिएट कर ली। अब जाके पता लगा कि भाई जो एक्शन सीक्वेंसेस क्रिएट करने वाला जो अवतारी पुरुष है वो कोरिया का है। खैर जो भी हो, चलो कुछ एक नई पीढ़ी तो आई कुछ नया पैमाना सेट करने के लिए, नहीं तो अदरवाइज हम बहुत सारी चीज़ें वहीं पर एक समान अंतर पे देखते हुए आ रहे थे। लव स्टोरी मारधाड़ खत्म। और बात करें एक्टिंग की तो जो कॉन्फिडेंट देख के लगा ना लक्ष्य का, हालांकि पहली फिल्म है, ये पहली फिल्म बहुत ही बढ़िया दी है। इसमें ज़्यादातर एक्टिंग की ज़रूरत नहीं थी, आपको एक्शन परफॉर्म करना था और उन्होंने एक्शन परफॉर्म बहुत ही ज़बरदस्त किया। और दूसरी तरफ जो एक विलन है, सनकी है, जुआल है, अब ये आमतौर पे विलन ऐसा नहीं कि जब गुस्सा होगा तो भौवें बढ़ाएगा, चेहरा बिगाड़ेगा, चिल्लाएगा, नहीं, ये साइलेंट है। मतलब जब इसे मुंह से कुछ बात निकलती है तो ये आपको हंसा देगा अपनी बातों से, जबकि है विलन। बाकी फिल्म का हर एक चीज़ बहुत ही ट्रेमेंडियस है, बढ़िया है। और फिल्म को रेट करूंगा मैं eight out of ten star. Film देख के, ऐसी फिल्म देख के मजा आएगा और ऐसी फिल्मों का खुले आर्म से वेलकमिंग होनी चाहिए, कुछ नया दिखाया है। मेरा Review अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।